नाउ इस क्वेश्चन को देखिए सीबीएसई 2011 में आया हुआ है, कह रहा है कि if sec theta is equals to x plus one upon four x, तो आपको गिवन है। इफ के सामने जो लिखा रहता है इफ का मतलब यदि ऐसा है तो, यानी कि ये गिवन है आपको, ठीक। तो गिवन क्या है, और जो गिवन होता है उसका यूज करते हुए हमें कुछ प्रूफ करना होता है इसमें, ठीक है ना। तो गिवन क्या आपको ध्यान से चेक करो, आपको जो गिवन है वो है सेक थीटा का जो वैल्यू है वो कितना है एक्स के टर्म्स में, x plus one upon four x है, ठीक। अब आपको प्रूफ क्या करना है, अब ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, दो बातें आपको प्रूफ करनी है। कह रहा है कि एक काम करो, या तो आप ऐसा प्रूफ कर दो कि sec theta plus tan theta is equal to two x, और लगा हुआ है, और का मतलब या तो, समझो पहली बात तो क्या है, या तो आप ऐसा प्रूफ कर दो sec theta plus tan theta is equals to two x, और, और का मतलब या तो आप ऐसा प्रूफ कर दो क्या कि सेक थीटा, देखो और, और वन अपॉन टू एक्स, इसका ये मतलब है वो कह रहा है कि भाई sec theta plus tan theta का जो सम है या तो वो टू एक्स के इक्वल आ जाए, sec theta plus tan theta है तो टू एक्स आ जाए, या तो sec theta plus tan theta कितना आ जाए वन अपॉन टू एक्स आ जाए। बात समझ रहे हो? तो ये दो रिजल्ट होते हैं। अगर, अगर, अगर sec theta x plus one upon four x के इक्वल होता है ना, तो sec, sec theta plus tan theta या तो टू एक्स के इक्वल होगा, या तो sec theta plus tan theta one upon two x के इक्वल होगा। ये दोनों बातें आपको क्या करनी प्रूफ। अब मेरी बात ध्यान से सुनो, कभी-कभी एग्जाम में क्या करता है ना, समझो <coughs> कभी-कभी एग्जाम में क्या करता है कि एक ही रिजल्ट आपसे पूछ लेता है, ठीक है, यहां और नहीं लगा होता है। कभी-कभी बोलेगा sec theta plus tan theta is equal to two x बोल देगा, या तो ऐसा प्रूफ करवाएगा, या तो आपको बस यही दे देगा। आपको टेंशन नहीं लेनी है, आपको दोनों आने चाहिए। दोनों रिजल्ट कैसे आते हैं आइए मैं आपको दिखाता हूं। एग्जाम में एक भी पूछ सकता है, दोनों भी पूछ सकता है, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूं पूरा प्रोसेस कैसे है, समझो। देखो इस क्वेश्चन को करने का जो तरीका होता है वो ये होता है कि हम एक काम करेंगे, ध्यान से चेक करिए। देखिए सीधी साफ बात है कि अगर भाई देखो सेक थीटा का वैल्यू तो आपको पता ही है एक्स के टर्म्स में, अगर हम tan थीटा का वैल्यू निकाल लें एक्स के टर्म्स में और उठा के दोनों का ऐड कर देंगे, भाई सही है ना, सेक थीटा तो पता ही है, और tan थीटा अगर हम निकाल लें एक्स के टर्म्स में तो सेक थीटा का वैल्यू प्लस tan थीटा अगर ऐड कर देंगे तो या तो 2x आ जाएगा तो वन अपॉन टू एक्स आ जाएगा। दिखाता हूं कैसे। देखो ये जो दिया रहता है इसको आप बनाओगे इक्वेशन नंबर वन। अब इस इक्वेशन नंबर वन में स्क्वायरिंग ऑन बोथ साइड करोगे, क्या करोगे, स्क्वायरिंग,
On both sides.
हाँ बोथ साइड। अब ये प्रोसेस आपको याद रखना है, ठीक है। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं अभी पता चलेगा, सुनो मेरी बात ध्यान से। क्या लिखा था हमारे पास, सेक थीटा बराबर x plus one upon four x लिखा था, हाँ इधर ब्रैकेट लगाएंगे, ध्यान देना जरा, और इधर ब्रैकेट लगाएंगे, इस पे स्क्वायर तो इस पे भी स्क्वायर, भाई पूरे पे स्क्वायर लगाना है ना, तो ब्रैकेट बंद करके तब स्क्वायर लगाओगे। अब समझो ये स्क्वायर सेक को मिलेगा तो सेक स्क्वायर हो जाएगा, क्या हो जाएगा, sec square theta is equals to, अब सुनो यहां एक्सपेंड कर दो, ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, ए का स्क्वायर, ए की जगह क्या आ रहा है, ए का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर प्लस टू ए बी, है ना। तो ए की जगह एक्स आ रहा है, बी की जगह वन अपॉन फोर एक्स आ रहा है, तो ए का स्क्वायर यानी कि एक्स का स्क्वायर प्लस बी का स्क्वायर यानी कि इसका पूरा स्क्वायर होगा one upon sixteen x square आ जाएगा, समझे ना भाई, वन का स्क्वायर वन और फोर का स्क्वायर सिक्स, फोर फोर जा सिक्सटीन, एक्स का स्क्वायर एक्स स्क्वायर और plus two into A into B करोगे यानी कि टू इंटू ए, ए की जगह एक्स और बी की जगह वन अपॉन फोर एक्स आया।
बताओ कैसे एक्सपेंड किया, क्या किया, ए का स्क्वायर और प्लस बी का square plus two into A, A की जगह एक्स इंटू में बी की जगह वन अपॉन फोर एक्स, ठीक। अब सम-, समझना जरा, पहले इसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो, देखो क्या आ जाएगा आपके पास, sec square theta is equals to x square तो ऐसे ही रहेगा और plus one upon one upon, ध्यान से चेक करो, ये आ जाएगा one upon sixteen x square, ठीक। अब समझो, ध्यान से चेक करो, एक्स एक्स कट गया, यस सर, टू अंदर टू और टू टू ज़ा फोर, तो यानी कि वन अपॉन टू बचेगा भाई, एक्स एक्स गया, टू अंदर टू, टू ज़ा फोर, तो वन ऊपर बचा, नी, टू नीचे टू बचा, यानी कि प्लस वन अपॉन टू बच गया, ठीक। अब सुनो, अब नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे, देखो अभी तक आ चुका हमारे पास क्या, sec square theta is equals to, ये देखो ये एक्स स्क्वायर है। अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ध्यान से, आ, चलो नेक्स्ट स्टेप में बताऊंगा। देखो one upon sixteen x square और प्लस वन अपॉन टू। अब समझो एक बात बताओ, मैंने क्या बोला था आपसे कि सेक थीटा का वैल्यू दिया हुआ है, उसकी हेल्प से टेन निकालो, लेकिन अभी भी हमें सेक दिख रहा है, तो सेक की वैल्यू क्या टेन के टर्म्स में लिख सकते हो? यस सर। आइडेंटिटी याद है क्या कि sec square theta is equals to क्या होता था, वन प्लस टेन स्क्वायर, सही है। तो बस यही काम कर लो। क्या करोगे, ये वाला जो सेक स्क्वायर लिखा है इसकी जगह आप क्या चिपकाओगे भाई, इसकी जगह आप क्या लिख सकते हो, सेक स्क्वायर थीटा की जगह वन प्लस टेन स्क्वायर। तो इस सेक स्क्वायर थीटा की जगह हमने क्या लिखा, और ये एग्जाम में लिख के दिखा देंगे, सेक स्क्वायर थीटा क्या होता है, वन प्लस टेन स्क्वायर। तो सेक स्क्वायर थीटा की जगह हमने लिखा one plus tan square theta is equals to में जो कुछ है एज इट इज कॉपी कर दो, क्या है एक्स स्क्वायर और plus one upon sixteen x square और प्लस में वन अपॉन टू। कुछ नहीं किया है, बस हमने सेक स्क्वायर थीटा की जगह ये पूरा लिख दिया है one plus tan square theta, बस, ठीक। अब समझो, अब क्या करोगे, ध्यान से चेक करो, ये ब्रैकेट आप चाहो तो हटा सकते हो और इस ब्रैकेट को यहां से हटा भी सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब समझो, अब देखो ये जो वन है, ये वन इधर पॉजिटिव का है, उधर जाएगा तो नेगेटिव हो जाएगा, तो इस वन को उधर भेज दो। क्यों भेज रहे हो सर? क्योंकि सर मुझे टेन की वैल्यू चाहिए ना, ठीक। So tan square theta is equals to ये एक्स स्क्वायर ऐसे ही रहेगा और plus one upon sixteen x square ऐसे ही रहेगा। अब ध्यान देना जरा, ये क्या था, ये प्लस में वन अपॉन टू था, यस सर। अब सुनो, ये जो प्लस का वन है भाई, वन के आगे कोई साइन नहीं तो प्लस उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस, है ना। तो ये जो वन लिखा है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, उधर जाके माइनस वन, सही है, ओके। नाउ अब ध्यान दो क्या करेंगे हम, समझना जरा। Tan square theta is equals to x square और plus one upon sixteen x square. अब ध्यान देना जरा, ये कितना हो जाएगा, प्लस का वन अपॉन टू माइनस का वन, ध्यान से चेक करो, क्या बोला मैंने, ये कितना हो जाएगा? माइनस वन बाय टू। भाई चेक कर लो ना, ये कितना बचेगा? माइनस वन बाय टू। कैसे पहचाना मैंने? देखो वन में से क्या माइनस करना है? Half, half one upon two को हाफ बोलते हैं। तो वन में से हाफ जाएगा तो हाफ ही तो भाई पूरे वन में से हाफ जाएगा तो हाफ बचेगा, लेकिन इन दोनों में से बड़ा कौन है? प्लस माइनस माइनस साइन लगेगा बड़े नंबर का। वन अपॉइंट टू बड़ा है कि वन बड़ा है? तो वन बड़ा है तो वन का साइन आ जाएगा माइनस। अगर आपको ऐसे नहीं समझ में आ रहा है तो आप ऐसे भी कर सकते हो, ये देखो प्लस वन अपॉइंट टू था और माइनस वन था, तो आप टू इंटू, ये देखो ये वाला प्लस वन ऐसे ही रहेगा, और two into minus one minus two upon में टू, तो प्लस माइनस माइनस तो माइनस वन अपॉइंट टू ही तो आ जाएगा। सीधी साफ बात है भाई, माइनस करना वन में से वन अपॉइंट टू को, तो वन अपॉइंट टू तो बचेगा, लेकिन साइन क्या होगा बड़े नंबर का, तो वन के आगे माइनस है तो माइनस माइनस हाफ। ठीक है, अब सुनो, अब यहाँ के बाद कुछ कहानी करनी है हमको, क्या कहानी करनी वो हम आपको बताते हैं। पहले ये जो इक्वेशन आई है, ठीक, इसको हम नेक्स्ट पेज पे कॉपी कर लेंगे कि आया क्या है। देखो क्या आया है,
Square minus
हाँ देखो आपके पास आया है tan square theta is equals to x square plus one upon sixteen x square minus one by two, yes और नो। ठीक है, अब मेरी बात ध्यान से सुनना, ध्यान से एक बात बताओ कि x plus one upon four x का जो होल स्क्वायर था वो क्या होता था? X square plus one upon sixteen x square plus two into a into b किया था, यानी कि टू इंटू ए की जगह एक्स और बी की जगह वन अपॉन फोर एक्स। ठीक, तो ये जो था आपका, यानी कि x plus one upon four x का जो होल स्क्वायर था वो कितना था? वो था आपका एक्स स्क्वायर और plus one upon sixteen x square, और यहाँ से देखो एक्स एक्स कटा था, टू वन टू टू जा वन अपॉन टू, यानी कि प्लस वन अपॉन टू आया था, इतना आया था। ये बात आपको पता थी। अब एक बात बताओ, अगर ये बात आपको पता है तो मुझे आप ये बताइए कि ध्यान से चेक करना, अगर मैं यहाँ माइनस लगा दूँ, यानी कि a प्लस बी का होल स्क्वायर ऐसा था, तो a माइनस बी का होल स्क्वायर क्या हो जाएगा? खुद दिमाग लगाओ, देख लो क्या हो जाएगा, ए स्क्वायर और प्लस बी स्क्वायर और minus two into a into b नहीं आ जाएगा इस बार, कुछ नहीं है, पूरा पैटर्न वैसे ही चलेगा, प्लस, प्लस बस यहाँ प्लस टू ए बी था और यहाँ क्या हो जाएगा माइनस टू इंटू ए की जगह एक्स और बी की जगह वन अपॉन फोर एक्स। बताओ कोई डाउट है? बताओ, नहीं है तो ध्यान से सुनो, यानी कि x minus one upon four x का whole square is equals to ये एक्स स्क्वायर है और प्लस में one upon sixteen x square है। ठीक, अब सुनो, x से x गया, टू वन जा टू टू जा, यानी कि वन अपॉन टू, लेकिन माइनस का वन अपॉन टू, ये माइनस है ना, माइनस का वन अपॉन टू। क्या दिखाना चाहते हो सर? सर मैं ये दिखाना चाहता हूँ सर, इसकी जगह क्या लिखोगे आप? X square plus one upon sixteen x square minus one upon two की जगह हम क्या लिख सकते हैं? X minus one upon four का, x minus one upon four x का होल स्क्वायर, यस और नो। अब यही चीज आपको यहाँ दिख रही है, बताओ तो आप नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे बताओ?
नेक्स्ट स्टेप में क्या करोगे आप? Tan square theta is equals to, और इस पूरे की जगह आप क्या लिखोगे बताओ? X minus one by four x का होल स्क्वायर, यस और नो? इस पूरे की जगह आपने क्या लिखा? ये सही है। अब ऐसा क्यों किया? अब समझो, ऐसा इसलिए किया ताकि, क्योंकि इधर भी स्क्वायर है तो इधर भी तो होल स्क्वायर दिखाई पड़ जाए, ताकि हम स्क्वायर रूट ले लें। अब मेरी बात ध्यान सुनना, ध्यान से सुनो, ध्यान से। हमने क्या पढ़ा है? हमने पढ़ा है कि अगर एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो जाए, कोई नंबर है, ये हमने क्वाड्रेटिक इक्वेशन में पढ़ा है, कोई नंबर है, तो यहाँ से अगर आप स्क्वायर हटाओगे तो भाई इसका स्क्वायर रूट लोगे और आगे क्या लगाओगे, प्लस माइनस, ये सुनो, यानी कि दो स्क्वायर रूट आते हैं, एक्स की दो वैल्यूज आती हैं। देखो स्क्वायर रूट ऑफ फोर तो फोर हो जाएगा और आगे लगेगा, sorry I am very sorry, four का स्क्वायर रूट टू हो जाएगा, ठीक भाई, फोर का स्क्वायर रूट ऑफ फोर कितना हो जाएगा, टू, और आगे आएगा प्लस माइनस, यानी कि एक्स की दो वैल्यूज आती हैं, एक प्लस टू और एक माइनस टू। वही हालत यहाँ पर है, ध्यान से चेक करो, ये टेन का स्क्वायर हटाओगे तो क्या हो जाएगा कि इसके ऊपर आप स्क्वायर रूट लोगे, ध्यान से चेक कर लेना, ये लो, तो इसके ऊपर आपने क्या लगाया, स्क्वायर रूट, लेकिन स्क्वायर रूट के आगे साइन क्या आ जाएगा, प्लस और माइनस, प्लस और माइनस, सही है। जिससे कि वैसे तो हम वैसे तो हम भाई थीटा को एक्यूट एंगल मानते हैं, पॉजिटिव स्क्वायर रूट ही लेते हैं, लेकिन बात समझो ना, दो रिजल्ट प्रूफ करने, तो आपको इस बार पॉजिटिव स्क्वायर रूट भी कंसीडर करना पड़ेगा और नेगेटिव वाला भी, ठीक। यानी कि थीटा इज एनीथिंग, थीटा कोई भी एंगल है, वो एक्यूट यानी कि 90 से छोटा हो ऐसा जरूरी नहीं, वो कुछ भी हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं। अब समझो एक बात बताओ, यहां से क्या आ जाएगा आपके पास, tan theta is equals to, ध्यान देना जरा, प्लस माइनस लगा है, लगा दो, कोई दिक्कत नहीं। अब सुनो सुनो सुनो, बहुत बहुत आराम से ये बताओ भाई कि आपने पढ़ा है अगर m का स्क्वायर हो और स्क्वायर रूट हो तो ये स्क्वायर रूट स्क्वायर को हटा देता, आंसर m आ जाता है। तो ठीक उसी तरीके से ये स्क्वायर रूट इस पूरे के ऊपर क्या है, होल स्क्वायर, तो स्क्वायर रूट इस होल स्क्वायर को हटा देगा, यानी कि ये स्क्वायर रूट से स्क्वायर हट जाएगा, तो ये जो ब्रैकेट में बचा है बस यही बचेगा, लेकिन सावधानी रखना भैया, ब्रैकेट में ही रखना, बस स्क्वायर रूट हटा दो क्योंकि स्क्वायर लगा हुआ है, ये स्क्वायर रूट स्क्वायर को हटा देगा, तो ब्रैकेट में क्या बचेगा, x minus one upon four x. कोई डाउट बताइए। और ध्यान रखना आगे प्लस माइनस बैठा हुआ है अभी, क्योंकि वो स्क्वायर रूट के बाहर था। और इस पूरे को सॉल्व किया, क्या चीज, नहीं नहीं प्लस नहीं लेंगे हम, दो दोनों लेंगे इस बार, वो अभी तुम्हें पता चल जाएगा क्यों। दो रिजल्ट लाने ना, भूल चुके हो क्या? यहां पे आ जाओ पीछे, क्या कह रहा था, कह रहा था कि sec theta plus tan theta या तो 2x हो जाए या तो sec theta plus tan theta one upon two x हो जाए, तो दोनों जब स्क्वायर रूट लोगे, पॉजिटिव वाला भी नेगेटिव वाला भी, तभी आएगा, नहीं तो नहीं आएगा, ठीक। अब सुनो, इतना आ चुका, अब हम नए पेज पे चल रहे हैं। अब मेरी बात पूरी ध्यान से सुनना, ध्यान से। एक बात बताओ, क्वेश्चन में आ जाओ, सबसे पहले क्वेश्चन में आओ। क्वेश्चन में अगर आप आओगे, ठीक, तो क्वेश्चन में क्या दिया था, सेक थीटा जो दिया था उसको कॉपी कर लो। चलो सबसे पहले आ जाओ, सेक थीटा कितना था चेक कर लो, x plus one upon four x, ठीक, तो सेक थीटा कितना था, Sec theta कितना था बताओ? X plus one upon four x था, ठीक? ये तो आपको गिवन है, यानी ये वैल्यू तो फिक्स है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन अभी अभी हम लोग ने tan थीटा का वैल्यू निकालना है, ध्यान से चेक कर लो। Tan थीटा का हमने वैल्यू निकाला है, कितना आया है? प्लस माइनस प्लस माइनस कितना आया है? ब्रैकेट में x माइनस, ब्रैकेट को मत भूल जाना, x minus one upon four x आया है, ठीक। अब समझो जरा, समझो समझो समझो, एक बार बताओ भाई इसका क्या मतलब है? इसका मतलब है कि एक बार तो आप यहाँ क्या मानोगे, प्लस अंदर वाला साइन मत चेंज कर देना, वो वैल्यू तो फिक्स है ब्रैकेट वाली x minus one upon four x. एक बार यहाँ हम बाहर पॉजिटिव लेंगे तो tan थीटा का एक वैल्यू आएगा, और दूसरी बार हम क्या लेंगे, माइनस, तो tan थीटा का दूसरा वैल्यू आएगा। तो पहला वैल्यू क्या हो जाएगा tan थीटा का, tan थीटा बराबर क्या आएगा, ये वाला प्लस लीजिए, एक बार प्लस साइन लेंगे, ठीक, और ब्रैकेट में ऐसा ही रहेगा। और दूसरी बार हम क्या करेंगे, tan थीटा का दूसरा वैल्यू कैसे आएगा, तो जवाब है अब हम यहाँ माइनस साइन लेंगे। समझो ना भाई, एक बार पॉजिटिव वैल्यू, एक बार ऐसे ही तो क्वाड्रेटिक इक्वेशन में करते थे ना, एक बार प्लस साइन लेते थे, एक बार माइनस साइन लेते थे, तो अब इस बार माइनस लेंगे। तो इस बार हम ब्रैकेट के आगे क्या लेंगे, x minus one upon four x के आगे हम क्या लेंगे, माइनस। यस और नो, समझे? ये मतलब होता है इसका कि tan थीटा का value plus of x minus one upon four x हो जाएगी या minus of x minus one upon four x हो जाएगी। अब सुनो, अब थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लो। एक बात बताओ भाई कि अगर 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 प्लस से ब्रैकेट ओपन करोगे अंदर का कोई साइन चेंज नहीं होगा, तो अंदर x का x रहेगा, माइनस का minus one upon four x का minus one upon four x रहेगा, यानी कि एक बार तो tan थीटा की ये वाली वैल्यू है, यस सर, और एक बार tan थीटा की कौन सी वैल्यू है, ये वाली है जो मैं निकालने जा रहा हूं, यानी कि tan theta is equals to, ध्यान दो, ये माइनस से जब ब्रैकेट ओपन करोगे, ध्यान देना, तो x कैसा हो जाएगा, नेगेटिव, मानते हो कि नहीं बताओ भाई, x अभी अंदर कैसा था, पॉजिटिव, कोई साइन नहीं तो प्लस मानेंगे, माइनस प्लस क्या हो जाएगा, माइनस, और ये वाला माइनस किसमें चेंज हो जाएगा, प्लस में, यानी कि plus one upon four x, अंदर के साइन चेंज हो जाएँगे, ठीक, ओके। तो ये बात का अब प्लस तो लिखा नहीं जाता तो मैं नहीं लिख रहा हूं, अंदर जाएगा माइनस तो माइनस एक्स और minus minus plus plus one upon four x, सही है, ओके। अब सुनो, अब एक बात बताओ कि अगर मैं चाहूँ तो ये वाले tan थीटा को मैं क्या लिख लूँगा, जो पॉजिटिव वैल्यू उसको पहले लिख लो और जो नेगेटिव है रीअरेंज कर लिया भैया, कुछ नहीं किया, वन अपॉन फोर एक्स को पहले और माइनस एक्स को बाद में, क्या लिख सकता हूं बताओ, ठीक। ये यहाँ प्लस लगा है, प्लस तो लगाया नहीं जाता है, प्लस है ना, हाँ one upon four x minus x ये मतलब है। अब समझो, देखो ये हो गया, ठीक। अब सुनो, अब आपके पास सेक का तो एक ही वैल्यू है, लेकिन tan के कितने, दो हैं, यानी कि हम सवाल कितनी बार सॉल्व करेंगे, दो बार। कैसे सर? एक बार आप सेक को यही लोगे लेकिन tan को ये लोगे, और दूसरी बार आप सेक को तो यही लोगे लेकिन tan को आप ये लोगे, समझे? तो दो केस हैं, दोनों केस में यहां सॉल्व करके दिखा रहा हूं। इसको मैं थोड़ा सा छोटा कर देता हूं, ठीक, और दोनों केस देखिएगा, इसको मैंने थोड़ा सा क्या करा, छोटा कर दिया, ठीक। चलो अब ध्यान दो, ध्यान दो, ध्यान दो, case number one. So case number one में सेक मैंने कितना चूज किया, सेक तो फिक्स है भाई, सेक थीटा कितना है, x plus one upon four x, ठीक, और इसके नीचे tan मैंने ये वाला चूज किया अभी, ठीक। So tan theta is equals to कितना आ रहा है बताओ, x minus one upon four x. So x minus one upon four x, अब कुछ नहीं करना है, कुछ नहीं करना है, ये हो गई इक्वेशन नंबर वन और ये हो गई इक्वेशन नंबर टू, उठा के ऐड कर दो, आता है ऐड करना, कुछ नहीं करते, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में, राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में, ठीक। तो जब आप इसको इसमें ऐड करोगे सेक प्लस टेन हो जाएगा ये, ठीक, सेक थीटा और प्लस टेन थीटा। अब आप ध्यान दो, इज इक्वल्स टू लगा, इज इक्वल्स टू लगा दो। अब भाई ध्यान सुनो, ध्यान सुनो, अगर आप राइट हैंड साइड को ऐड करोगे भाई तो ये पॉजिटिव है, ये नेगेटिव है, प्लस का one upon four x minus का वन अपॉन फोर एक्स, कटेगा कि नहीं कटेगा बताओ। अगर आपको अभी भी नहीं समझ में आ रहा है तो इसको कॉपी कर लो और इसको भी कॉपी कर लो, समझो ये चल रहा है x plus one upon four x में ऐड हो रहा है क्या, x minus one upon four x, okay, ये ये गेम चल रहा है, पूरा समझ लो पहले, फिर मैं डायरेक्ट करके दिखा दूंगा। X plus one upon four x plus से ब्रैकेट ओपन करो, कोई साइन नहीं चेंज होगा, यानी कि प्लस का एक्स और माइनस का वन अपॉन फोर एक्स, ये लो, यही चीज है भाई, इसमें उठा के इसको ऐड कर दो, इसमें उठा के इसको ऐड कर दो, बीच में प्लस लगेगा, minus one upon four x और plus one upon four x cut हो जाएगा, एक्स प्लस एक्स कितना आ जाएगा, टू एक्स, यही लेके आना था, चेक कर लो, sec theta plus tan theta is equal to two x लेके आना था, ठीक। तो अब हम क्या कर रहे हैं, हम इतना तीन झाम नहीं दिखाएंगे, हम चुपचाप क्या करेंगे, बोलेंगे कि राइट हैंड साइड को जब हम राइट हैंड साइड में ऐड कर रहे हैं तो प्लस का one upon four x minus का वन अपॉन फोर एक्स कट जाएगा और एक्स प्लस एक्स कितना हो जाएगा, टू एक्स, ये लो। तो एक रिजल्ट तो आ गया। हमें sec theta plus tan theta या तो टू एक्स प्रूफ करना था या तो कुछ और करना था। अब जो कुछ और करना था वो देखो, केस टू, ठीक। सो इसको भी हम थोड़ा सा छोटा कर देते हैं और कलर चेंज करके मैं आपको दिखा रहा हूं क्या, मैं आपको दिखा रहा हूं केस नंबर टू। तो केस नंबर टू में ध्यान से सुनो, सेक तो आपका इतना ही रहेगा, कितना, सेक थीटा तो आपका इतना ही रहेगा, यानी कि x plus one upon four x, ठीक। लेकिन इस बार आप tan को क्या चूज करोगे, ये वाला, ओके, कितना, one upon four x minus x. So अब हम tan थीटा बराबर कितना चूज करेंगे, One upon four x, one upon four x minus x minus x, ठीक। अब ये बन जाएगी वन, वन क्या है, इसको थर्ड और फोर्थ कर लो, है ना, फर्स्ट सेकंड तो पहले ही बना चुके हैं, ये हो गई थर्ड और ये हो गई फोर्थ। कुछ नहीं करना है, उठा के ऐड कर दो, ठीक। कैसे ऐड करते हैं, कैसे ऐड करते हो, लेफ्ट हैंड साइड को लेफ्ट हैंड साइड में, तो बताओ sec theta plus tan theta को हम क्या लिखेंगे, सेक थीटा और plus tan theta left hand side left hand side में इज इक्वल्स टू, अब राइट हैंड साइड को राइट हैंड साइड में, अब देखो जिन बच्चों को नहीं पता मैं आपको दिखा दूं भाई, ये लिखोगे और प्लस करके ये लिखोगे तो क्या कहानी चलेगी, देखो पहले ये लिखोगे क्या, x plus one upon four x, है ना, और प्लस ये लिखोगे फिर यानी कि one upon four x minus x. अब समझो समझो समझो, देखो अब ब्रैकेट हटा दो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, x plus one upon four x, क्योंकि यहाँ प्लस बैठा हुआ है तो अंदर का कोई साइन चेंज नहीं होगा, तो प्लस में वन अपॉन फोर एक्स और माइनस में एक्स, लो एक्स से एक्स जाएगा, एक्स से एक्स जाएगा, ओके। अब सुनो मेरी बात, एक इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ, one upon four x plus one upon four x, two times one upon four x, क्या मैंने सही बोला भाई? जैसे x plus x two x होता है, जैसे m plus m two m होता है, जैसे toffee plus toffee two toffee होती है, वैसे ही one upon four x plus one upon four x two times one upon four x नहीं लिख दोगे बताओ? और अगर आपको भरोसा नहीं है तो आप चेक कर सकते हो ना, फोर एक्स फोर एक्स का एलसीएम कितना होता है सर, फोर एक्स होता है सर, ऊपर वाले नंबर ऐड हो जाएंगे, वन प्लस वन टू, इतना ही तो आ जाएगा, two into one two upon four x, ठीक। अब टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर होता है, ऊपर बचा वन, नीचे बचा टू एक्स, ये लीजिए। तो राइट हैंड साइड को ऐड करने में कितना आ जाएगा, वन अपॉन, इन दोनों का ऐड किया तो कितना आ जाएगा, वन अपॉन टू एक्स पूरा, ठीक। अब सुनो, अब उसने हमको क्या बोला था, चेक कर लो, उसने हमको बोला था कि या तो sec theta plus tan theta कितना होगा टू एक्स, और, और या तो sec theta plus tan theta कितना होगा one upon two x, hence proved, okay. तो इस तरीके से इस प्रॉब्लम को हम हैंडल करेंगे, ओके। जाके देख लीजिए, यही बोला था, या तो sec theta plus tan theta two x होगा, वो भी दिखा दिया, या तो tan theta plus sec theta plus tan theta one upon two x होगा, ये भी हमने दिखा दिया, ओके, हेंस प्रूफ्ड, करेक्ट कर लीजिए, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।